हेलो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में मैं बात कर रही हूँ भारत के जो भी आपके मुख्यमंत्री और राज्यपाल स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज़ के होंगे उसके बारे में, बिकॉज़ वहाँ से जो है आपके सभी एग्ज़ाम में दो से तीन क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो ये आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं यहाँ पे अरुणाचल प्रदेश के बारे में। यहाँ पे अरुणाचल प्रदेश की हम बात कर रहे हैं, आपको मैप में दिख रहा होगा ये वाली एरिया जो है अरुणाचल प्रदेश की है। तो कभी-कभी आपसे पूछ लेता है कि किस स्टेट की सीमा किससे लगती है, तो वो भी आपको यहाँ पे इस मैप में देखने को मिल रही होगी। अरुणाचल प्रदेश की चाइना है इस तरीके से, तो चाइना से है, भूटान से है, तो ये आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा, तो आप इस मैप के जरिए उसे भी देख सकते हैं। फिर अगर हम बात करें अरुणाचल प्रदेश के, यहाँ पे आपको कैपिटल्स भी पूछी जाती है, तो अरुणाचल प्रदेश की कैपिटल है ईटानगर। और अगर बात करें वहाँ के मुख्यमंत्री यानी कि चीफ मिनिस्टर की, तो पेमा खांडू। अब बिकॉज एग्ज़ाम सिर्फ मुख्यमंत्री नहीं पूछता है, कभी-कभी पूछ देता है कि अरुणाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन पार्टी से हैं या फिर पेमा खांडू कौन पार्टी से हैं, ये सारे चीज़। तो यहाँ पे मैं देख लेती हूँ, तो अरुणाचल प्रदेश के जो मुख्यमंत्री है यानी अरुणाचल प्रदेश में जो सरकार बनेगी, बनी हुई है, वो किसकी है, तो भारतीय जनता पार्टी की सरकार है वहाँ। एंड वहाँ की जो गवर्नर है वो है बी डी मिश्रा। नेक्स्ट इसी तरीके से अगर दूसरे स्टेट्स की बात की जाए तो यहाँ पे बिकॉज मैं अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में देख रही हूँ, तो अब नेक्स्ट बात कर लेते हैं असम की। असम की बात करें तो असम की एरिया यहाँ पे आपको ग्रीन पार्ट्स दिख रहे होंगे असम की। एंड असम की जो कैपिटल है वो दिसपुर होती है एंड वहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं सर्वानंद सोनोवाल। और यहाँ भी जो है भारतीय जनता पार्टी की ही सरकार है एंड वहाँ के जो आपके राज्यपाल हैं वो है जगदीश मुखी। तो आपको इस मैप को देखने से ये पता चल रहा होगा कि असम की सीमा लगती कहाँ से है, और जो दूसरी बात है कि असम की सीमा लग कहाँ से रही है, किस देश से लग रही है और किस स्टेट से लग रही है, ये सारी चीज़। तो असम की जो सीमा आप देख सकते हो भूटान से लग रही है। और स्टेट्स की बात करें तो नागालैंड, इम्फाल, मिजोरम, त्रिपुरा, मेघालय, ये सारे स्टेट्स को ये कवर कर रहा है, वेस्ट बंगाल को भी कवर कर रहा है। नेक्स्ट अगर बात करें आंध्र प्रदेश की, तो आंध्र प्रदेश की अगर बात करते हैं तो आंध्र प्रदेश की कैपिटल है अमरावती। पहले जो था ये तेलंगाना के साथ था, तो यहाँ पे कैपिटल हैदराबाद थी, बट जैसे ही ये तेलंगाना से अलग हुई तो आंध्र प्रदेश की कैपिटल हो गई अमरावती। आपको ये ग्रीन वाली पोर्शन दिख रही होगी, ये आंध्र प्रदेश है। एंड वहाँ के जो चीफ मिनिस्टर हैं वाई एस जगनमोहन रेड्डी है एंड वहाँ Y S R Congress party की सरकार है, जो कि आपको कांग्रेस पार्टी से थोड़ी सी अलग है। एंड राज्यपाल की बात करें तो विश्वभूषण हरिचंदन है। और मैं आपको बता दूं राज्यपाल जो होते हैं वो कोई भी पार्टी के नहीं होते हैं। नेक्स्ट अगर बात करें तो नेक्स्ट यहाँ पे हम बात कर रहे हैं उत्तर प्रदेश की। तो उत्तर प्रदेश की अगर बात करें तो उत्तर प्रदेश का एरिया जो है आपका यहाँ पे ग्रीन एरिया दिख रहा होगा एंड यहाँ की कैपिटल है लखनऊ, ये वाली एरिया।
और अगर बात करें वहाँ के चीफ मिनिस्टर की तो वहाँ के चीफ मिनिस्टर है योगी आदित्यनाथ और ये भी बीजेपी की ही है। और उत्तर प्रदेश की अगर बात करें राज्यपाल की तो आनंदीबेन पटेल हैं। नेक्स्ट इसी तरीके से अगर हम बात करें तो यहाँ पे बात कर लेते हैं तो उत्तर प्रदेश में ही आपकी अयोध्या जो थी, जिसका आपका अभी फैसला 9 नवंबर को सरकार ने सुनाया है, तो इसी स्टेट में यह पड़ता है आपका अयोध्या। एंड इसके थोड़े से साइड्स में न्यू दिल्ली भी आपकी पड़ती है, जो कि आपकी इंडिया की कैपिटल है। नेक्स्ट अगर हम बात कर लेते हैं उत्तराखंड की, तो उत्तराखंड के जो आपको बात किया जा रहा है मुख्यमंत्री के, तो उत्तराखंड के मुख्यमंत्री हैं त्रिवेंद्र सिंह रावत, जो कि भारतीय जनता पार्टी से बिलोंग करते हैं। एंड उत्तराखंड की एरिया ये वाली है जिसका कि कैपिटल है देहरादून और वहाँ के गवर्नर की अगर बात करो तो बेबी रानी मौर्य हैं। नेक्स्ट अगर हम बात कर लेते हैं ओडिशा की, तो ओडिशा का जो आपको कैपिटल होता है ये सारी चीज़, तो ओडिशा की जो कैपिटल होती है वो क्या होती है, तो यहाँ पे ये वाली एरिया पिंकिश एरिया जो है यहाँ पे उड़ीसा, इसे इसका कैपिटल है भुवनेश्वर। एंड ये जो है बे ऑफ बंगाल के अगल बगल में पड़ रही है। इसके एक साइड आंध्र प्रदेश, एक साइड छत्तीसगढ़ और रांची और कोलकाता, ये सारे एरियाज पड़ रहे हैं। और उड़ीसा के चीफ मिनिस्टर की बात करें तो नवीन पटनायक हैं, जो कि बीजू जनता दल से बिलोंग करते हैं एंड वहाँ के गवर्नर हैं गणेशी लाल। यहाँ पे अब नेक्स्ट अगर बात करते हैं तो नेक्स्ट है कर्नाटक। तो कर्नाटक की बात करें तो कर्नाटक की एरिया यहाँ पे आपको मैप में दिख रही हुई कि because ये साउथ तरफ पड़ता है तो ये केरल से थोड़ा सा ऊपर है आपका कर्नाटक। एंड कर्नाटक की बात करें तो ये आपका लक्षद्वीप, ये सारे एरियाज़ को बिलोंग करता है, केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना एंड महाराष्ट्र, ये सारे स्टेट्स को। तो यहाँ के जो चीफ मिनिस्टर हैं बी एस येदियुरप्पा है एंड यहाँ की कैपिटल है आपकी बेंगलोर। एंड पार्टी जो है यहाँ भी बीजेपी की ही पार्टी चल रही है। एंड अगर राज्यपाल की बात करें तो राज्यपाल हैं वजू भाई वाला। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं केरल की, तो केरल के जो आपके ये वाली एरिया है, आपके नीचे में जो ये वाली एरिया है वो केरल है। एंड केरल के जो चीफ मिनिस्टर है वो पिनाराई विजयन है। वहाँ की जो पार्टी है मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी है। एंड वहाँ के अगर गवर्नर की अगर आप बात करो तो आरिफ मोहम्मद खान है। आपके साउथ में दो स्टेट्स है, केरल एंड तमिलनाडु। तो केरल के बारे में तो हमने देख लिया, वहाँ के कैपिटल आपको क्या है, तो नीचे में जो आपको यहाँ पे ब्लैकिश से किया हुआ है तिरुवनंतपुरम, ये वाली एरिया जो है तिरुवनंतपुरम है। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं गुजरात की, तो गुजरात की अगर आप बात करो तो गुजरात के चीफ मिनिस्टर ये सारे चीज़, तो सबसे पहले गुजरात आपका पड़ता कहाँ पे है, ये सारी चीज़ भी आपके लिए इंपॉर्टेंट हो रही है because, तो अगर हम बात करते हैं गुजरात की, तो गुजरात के जो चीफ मिनिस्टर है वो आपके कौन है, तो गुजरात के चीफ मिनिस्टर है विजय रूपानी। एंड ये वाली एरिया जो है आपकी गुजरात की है, इधर साइड में जो आपका एरिया पड़ता है इस तरीके से, ये वाली एरिया को हम बोलते हैं गुजरात का एरिया है। एंड यहाँ के जो कैपिटल है वो गांधीनगर है एंड इसी से जो है आपका दादर एंड नागर हवेली, इसी और महाराष्ट्र के बीच में आपका थोड़ा सा एरिया दादर एंड नगर हवेली का पड़ जाता है। ये वाली एरिया आपकी हो गई गुजरात। एंड जैसा कि हमने बोला वहाँ के चीफ मिनिस्टर है विजय रूपानी एंड यहाँ भी जो है आपके बीजेपी की ही सरकार है एंड वहाँ की गवर्नर हैं आचार्य देवव्रत। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं गोवा का, तो गोवा तो आपका एक छोटा सा एरिया है, यहाँ पे सबसे छोटा स्टेट जो है आपका क्षेत्रफल की दृष्टि से यही है। एंड गोवा की कैपिटल है पणजी एंड वहाँ के जो चीफ मिनिस्टर है प्रमोद सावंत हैं और ये भी बीजेपी की ही सरकार है। यहाँ भी बहुत सारे स्टेट्स है जहाँ बीजेपी की सरकार है, जैसे आपका गोवा हो गया, गुजरात हो गया, और भी सारे स्टेट्स हमने ऊपर देखा, कर्नाटक हो गया, ये सारे स्टेट्स में जो है बीजेपी की सरकार चल रही है एंड वहाँ के गवर्नर हैं सत्यपाल मलिक, जो कि आपके आप सभी को पता होगा कि पहले जम्मू एंड कश्मीर जब स्टेट था तो वहाँ के गवर्नर थे सत्यपाल मलिक, बट वहाँ अब गवर्नर जो है आपके चेंज होके अब गोवा के ये बन गए हैं सत्यपाल मलिक। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे एक चीज़ और मैं आपको बता दूं कि जो भी आपके यूनियन टेरिटरीज होते हैं वहाँ पे गवर्नर नहीं होते, लेफ्टिनेंट गवर्नर होते हैं, यानी उप राज्यपाल होते हैं। नेक्स्ट अगर हम बात कर रहे हैं यहाँ पे छत्तीसगढ़ की, तो छत्तीसगढ़ की बात की जाए तो ये वाली आपको लगभग येलोइश एरिया जो है आपका छत्तीसगढ़ का दिख रहा होगा, जहाँ की कैपिटल क्या होगी आपकी, तो रायपुर हो गई। ये वाली एरिया आपकी टोटली जो है, जो कि आपका झारखंड, उड़ीसा, ये सारी सीमाओं से लग रही है आपकी, आ, आपका अमरावती से थोड़ा सा, तेलंगाना से, फिर आपका महाराष्ट्र, ये सारे स्टेट्स को ये फॉलो कर रहा है। और छत्तीसगढ़ में जो है किसी भी कंट्री की सीमा नहीं लगती है। एंड अगर हम बात करते हैं छत्तीसगढ़ के चीफ मिनिस्टर के, तो छत्तीसगढ़ के जो चीफ मिनिस्टर है भूपेश बघेल हैं एंड वहाँ जो है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की सरकार है एंड वहाँ के जो गवर्नर हैं अनुसुईया उइके हैं। नेक्स्ट अगर हम बात कर लेते हैं झारखंड की, तो झारखंड जो कि आपका ये वाली एरिया ब्लूइश एरिया जो है झारखंड का है, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, ये जो है आपका बिहार, वेस्ट बंगाल, उड़ीसा एंड छत्तीसगढ़ को कवर करता है। और यहाँ की जो आपकी चीफ मिनिस्टर है एंड यहाँ की जो राजधानी है, ये सारे चीज़ पता होना चाहिए। तो झारखंड की कैपिटल होती है आपकी रांची है एंड वहाँ के जो चीफ मिनिस्टर है रघुबर दास हैं, जो कि आपके ये भी बीजेपी की ही सरकार है यहाँ पे भी, एंड वहाँ के जो गवर्नर हैं द्रौपदी मुर्मू हैं। फिर अगर हम बात करें तमिलनाडु के, तो तमिलनाडु की एरिया आपको दिख रही होगी नीचे जो केरल के पास की एरिया है, ये आपकी तमिलनाडु की एरिया हो गई। एंड तमिलनाडु की अगर हम कैपिटल की यहाँ पे बात कर ले तो तमिलनाडु की कैपिटल हो जाती है चेन्नई। वहाँ के जो आपके चीफ मिनिस्टर है वो के पलानी स्वामी है, जो कि आपकी ऑल इंडिया अन्ना द्रविड़ मुन्नेत्र कड़गम के सरकार है। एंड यहाँ पे जो गवर्नर है वो बनवारी लाल पुरोहित है। नेक्स्ट अगर हम बात कर लेते हैं यहाँ पे तेलंगाना की, तो तेलंगाना की अगर हम बात करते हैं तो जैसा कि हमने बोला यह आंध्र प्रदेश से अलग हुआ एक पार्ट है जो कि 2014 में अलग हुआ है। तो तेलंगाना की जो कैपिटल है वो क्या है, तो पहले आंध्र प्रदेश की कैपिटल थी हैदराबाद, यही अभी तेलंगाना की कैपिटल है। एंड वहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं के चंद्रशेखर राव, जो कि तेलंगाना राष्ट्र समिति से बिलोंग करते हैं। एंड वहाँ के जो गवर्नर हैं तमिलसाई सुंदर राजन है। तो I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो अगर वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक बटन पे क्लिक कीजिए और जल्दी से जल्दी फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए ताकि उन्हें भी इस वीडियो से लाभ मिल सके, because ये आपकी काफ़ी नॉलेजेबल वीडियो होने वाली है। तो अगर हम बात कर लेते हैं नागालैंड की यहाँ पे, तो नागालैंड के बारे में आप सभी को पता है, ये जो हमारे साइट्स एरिया, तो जो आपके छः सात साइट्स एरिया होते हैं उसमें से यहाँ पे जो है आपका ब्लूइश पार्ट दिख रहा होगा, ये वाली पार्ट जो है हमारी नागालैंड की पार्ट है। एंड वहाँ के जो आपकी कैपिटल होती है वो कोहिमा है। एंड यहाँ पे जो है उसके चीफ मिनिस्टर की बात करें तो नेफ्यू रियो हैं, जो कि नेशनलिस्ट डेमोक्रेटिक प्रोग्रेसिव पार्टी से बिलोंग करते हैं। एंड वहाँ के गवर्नर हैं नवीन रविंद्र नारायण रवि। नेक्स्ट अगर यहाँ पे हम बात कर लेते हैं पंजाब की, तो पंजाब जो है आपका लगभग ऊपर में पड़ता है यहाँ पे। तो पंजाब की राजधानी क्या है, तो पंजाब की राजधानी आपकी हो जाती है चंडीगढ़। एंड अगर हम बात करते हैं वहाँ के चीफ मिनिस्टर की, तो कैप्टन अमरिंदर सिंह है, जो कि आपकी कांग्रेस पार्टी की वहाँ पे सरकार चल रही है। एंड वहाँ के गवर्नर है विजेंद्र पाल सिंह बदनौर। फिर अगर हम बात करें इसी तरीके से पश्चिम बंगाल यानी वेस्ट बंगाल की, जो कि आपको यहाँ पे झारखंड बिहार के आसपास पड़ती है, जिसके बगल में आपका यहाँ पे बांग्लादेश पड़ेगा, बे ऑफ बंगाल पड़ता है, ये सारे चीज़ आपका यहाँ पे इसी सीमा को ये कवर कर लेता है आपका ये वाली एरिया जो है आपको वेस्ट बंगाल की एरिया है। एंड वहाँ के चीफ मिनिस्टर है ममता बनर्जी। एंड वहाँ पे पार्टी है सर्व भारतीय तृणमूल कांग्रेस की, और राज्यपाल जो है जगदीप धनखड़ हैं। फिर अगर हम बात कर लेते हैं बिहार की, तो बिहार की कैपिटल यहाँ पे ये वाली एरिया है बिहार की। बिहार की जो कैपिटल है वो है आपका पटना। फिर अगर हम बात करें वहाँ के चीफ मिनिस्टर के बारे में, तो वहाँ के चीफ मिनिस्टर है नीतीश कुमार, जो कि आपकी जदयू यानी जनता दल यूनाइटेड पार्टी से बिलोंग करते हैं। यहाँ पे आपको मिली सरकार बनी थी जदयू और भाजपा की, तो यहाँ पे जो सरकार मेनली आपकी फिर बनाई गई वो जनता दल यूनाइटेड की बनाई गई। एंड वहाँ के जो आपके गवर्नर है फागू चौहान है। फिर अगर हम बात करें मणिपुर की, तो मणिपुर की बात अगर आप कर रहे हो यहाँ पे, तो मणिपुर के बारे में अगर हम बात करें तो ये भी आपके साथ जो छोटे-छोटे स्टेट्स साइड्स में पड़ रहे हैं।
उसी में आपका मणिपुर भी है एंड मणिपुर के जो आपके कैपिटल है वो है आपका इम्फाल, ये वाली एरिया हो गई। एंड वहाँ के चीफ मिनिस्टर है एन बीरेन सिंह, जहाँ की बीजेपी की सरकार है। एंड जो आपके गवर्नर होंगे वो नजमा हेपतुल्ला होंगे। फिर अगर हम बात कर लेते हैं मध्य प्रदेश के, तो मध्य प्रदेश के चीफ मिनिस्टर है कमलनाथ। यहाँ पे आपको पिंकिश एरिया जो बड़ा सा दिख रहा है वो आपका मध्य प्रदेश है इस तरीके से। एंड वहाँ की जैसा कि हमने बोला आपको कि वहाँ की पार्टी जो है आपकी किस चीज़ की है, तो बीजेपी की है। एंड अगर हम बात करते हैं इसके साइड्स के एरियाज़ के बारे में, तो जैसे कि यूपी से ये आपको कवर हो रहा है, छत्तीसगढ़ को कवर कर लेता है, यहाँ पे महाराष्ट्र को कवर कर रहा है एंड गुजरात को कवर कर रहा है, राजस्थान को कवर कर रहा है। वहाँ पे पार्टी बीजेपी की है एंड जो राज्यपाल हैं लालजी टंडन है। फिर अगर हम बात कर लेते हैं महाराष्ट्र की, तो महाराष्ट्र में जो है आपका राष्ट्रपति शासन लगाया गया है, because वहाँ पे कोई भी पार्टी जो है आपका अपना बहुमत साबित करने में असक्षम हो गई, तो वहाँ पे जो है आपको आर्टिकल 356 के तहत राष्ट्रपति शासन लगा दिया गया। तो वहाँ पे अभी मुख्यमंत्री का पद रिक्त चल रहा है। एंड वहाँ पे जो राज्यपाल है भगत सिंह कोश्यारी है, ये वाली एरिया है आपका महाराष्ट्र की, जहाँ की आपकी कैपिटल होती है मुंबई। यहाँ पे जो आपका ब्लूइश एरिया था इसी चीज़ का था। फिर अगर हम बात कर लेते हैं मिज़ोरम की, तो मिज़ोरम का आप बात करें तो ये भी आपको थोड़ा साइड एरिया ही है यहाँ पे, जो कि आपकी म्यांमार को मेनली कवर करता है। एंड मिज़ोरम की जो कैपिटल होती है ऐजवाल होती है। वहाँ के जो सरकार है वो मिज़ो नेशनल फ्रंट की सरकार है। एंड वहाँ के चीफ मिनिस्टर है जोराम थंगा और जो गवर्नर है पी एस श्रीधरन पिल्लई है। फिर अगर हम बात कर लेते हैं मेघालय की, तो मेघालय की कैपिटल जो है आपके क्या हो रही है, तो मेघालय की कैपिटल होती है शिलोंग। यहाँ पे जो आपको एरिया दिख रही है ये आपकी मेघालय की एरिया आपको है। एंड वहाँ के जो चीफ मिनिस्टर है कॉनराड संगमा है, नेशनल पीपल्स पार्टी की वहाँ पे सरकार है और राज्यपाल जो है तथागत रॉय है। फिर अगर हम बात कर लेते हैं राजस्थान की, तो राजस्थान के बारे में बात की जाए तो ये वाली ऑरेंज वाली एरिया आपकी राजस्थान की पड़ती है। और ये जो है आपका पाकिस्तान से अलग, पाकिस्तान से साइड्स का आपका पार्ट है इस तरीके से। उसके बाद अगर बात करें तो वहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं अशोक गहलोत जो कि कांग्रेस पार्टी के हैं और राज्यपाल हैं कालराज मिश्र। एंड यहाँ पे आपको दिख रहा होगा इसके कैपिटल हैं जयपुर। एंड बात कर ले अगर हम सिक्किम की, तो ये वाली एरिया जो है आपकी ब्लूइश एरिया, जिसकी एक साइड नेपाल और एक साइड भूटान पड़ रहा है। तो सिक्किम का कैपिटल होता है गंगटोक एंड वहाँ के चीफ मिनिस्टर है प्रेम सिंह तमांग जो कि सिक्किम क्रांतिकारी मोर्चा की सरकार है और राज्यपाल है गंगा प्रसाद। फिर अगर हम बात कर लेते हैं हरियाणा की, तो हरियाणा जो है आपका पंजाब के पास का पार्ट है।
वहाँ की भी जो कैपिटल है वो आपकी चंडीगढ़ ही होती है। एंड वहाँ की जो चीफ मिनिस्टर है मनोहर लाल खट्टर हैं, जो कि आपके बीजेपी से बिलोंग करते हैं। एंड वहाँ के जो गवर्नर हैं सत्यदेव नारायण आर्य हैं। नेक्स्ट है आपका हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश की अगर आप यहाँ पे बात कर रहे हो तो हिमाचल प्रदेश की राजधानी जो होती है वो आपकी शिमला होता है यहाँ पे। एंड वहाँ के जो चीफ मिनिस्टर है वो कौन है, तो जयराम ठाकुर। एंड वहाँ पे बीजेपी की ही सरकार है और राज्यपाल है बंडारू दत्तात्रेय। तो ये तो थे आपके स्टेट्स। अब एक और यहाँ पे अगर हम बात कर लेते हैं स्टेट्स, because आपके लगभग कवर हो गए हैं यहाँ पे। एक स्टेट्स को यहाँ पे अगर बात कर लेते हैं त्रिपुरा, त्रिपुरा के बाद जो है आपका कोई भी स्टेट यहाँ पे नहीं बचेगा। तो अब हम उसके बाद यूनियन टेरिटरीज की बात करेंगे। तो अगर हम बात करते हैं त्रिपुरा, जो कि आपकी ये वाली एरिया है, छोटा सा एरिया है आपका। त्रिपुरा की जो कैपिटल है अगरतला होती है एंड वहाँ के चीफ मिनिस्टर है बिप्लब कुमार देव एंड बीजेपी की सरकार है और राज्यपाल है रमेश बैस। तो अब बात कर लेते हैं कुछ यूनियन टेरिटरीज की। तो यूनियन टेरिटरीज में सबसे पहले बात कर लेते हैं दिल्ली की। तो दिल्ली के बारे में अगर बात करते हैं तो वहाँ के चीफ मिनिस्टर है अरविंद केजरीवाल। यहाँ पे आपको ये वाली एरिया जो है दिल्ली की है एंड वहाँ जो है आम आदमी पार्टी की सरकार है एंड वहाँ के लेफ्टिनेंट गवर्नर है अनिल बैजल। फिर अगर हम बात कर लेते हैं पुदुचेरी की, तो पुदुचेरी यहाँ पे आपको छोटा सा पार्ट है पुदुचेरी का। तो वहाँ की अगर बात कर लेते हैं तो वहाँ की कैपिटल भी आपको वही होती है। एंड अगर हम बात कर लेते हैं वहाँ के चीफ मिनिस्टर की, तो वी नारायण स्वामी हैं, जो कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की ही सरकार है एंड उप राज्यपाल किरण बेदी है। फिर बात कर लेते हैं जम्मू कश्मीर की, because आप सभी को पता है जम्मू कश्मीर पहले स्टेट था, अब आर्टिकल 370 और 35 ए को हटाने के बाद जम्मू कश्मीर जो है आपका यूनियन टेरिटरीज बन गया। यहाँ पे आपको जम्मू कश्मीर दो पार्ट्स में अलग हो गया, लद्दाख एंड जम्मू एंड कश्मीर में। तो ये वाली पार्टी, ये वाली पार्ट जो है आपकी जम्मू एंड कश्मीर बनी, जिसकी की कैपिटल है आपकी श्रीनगर। एंड वहाँ के चीफ मिनिस्टर जो है आपके कोई नहीं है and party because chief minister नहीं है तो पार्टी भी किसी की नहीं है। वहाँ पे जो है आपको लेफ्टिनेंट गवर्नर है गिरीश चंद्र मुर्मू। फिर अगर हम बात कर लेते हैं उसी से अलग हुए पार्ट लद्दाख की, जहाँ की आपको लेह है एंड वहाँ की अगर हम बात कर लेते हो तो ये वाली पार्ट जो है आपकी लद्दाख की आ जाएगी, जहाँ के कि चीफ मिनिस्टर जो है और पार्टी कुछ भी नहीं है, आपके उपराज्यपाल हैं राधा कृष्ण माथुर। फिर अगर हम बात करते हैं अंडमान निकोबार द्वीप समूह के, जो कि आपके लिए यहाँ पे यहाँ पे है आपका अंडमान निकोबार आइलैंड्स, जिसकी राजधानी है पोर्ट ब्लेयर एंड वहाँ के जो आपके उपराज्यपाल हैं देवेंद्र कुमार जोशी हैं। फिर अगर हम बात कर लेते हैं आज के आखिरी अंडमान निकोबार के बाद जो आपको यहाँ पे, सॉरी ये आपका लास्ट पार्ट था अंडमान एंड निकोबार द्वीप समूह। तो ये सारे थे आपके यूनियन टेरिटरीज और स्टेट्स के गवर्नर एंड चीफ मिनिस्टर के बारे में। तो I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक कमेंट एंड शेयर ज़रूर करें। Then bye and thanks for watching this video.